नमस्कार दोस्तों, hundred day live intraday classes के डे नाइन में आपका स्वागत है। और आज हमने लॉस में क्लोजिंग की है और हमको अड़सठ रुपये का लॉस हुआ है और आज का लॉस काटने के बाद हमारा प्रॉफिट घट कर रह गया है ग्यारह हज़ार आठ सौ बयासी रुपये। पिछले नौ ट्रेडिंग सेशंस में से छः दिन हमने प्रॉफिट में क्लोज़ किए हैं, तीन दिन हमने लॉस में क्लोज़ किए हैं, लेकिन हमारे लॉस वाले दिन बहुत ही माइनर लॉस हुआ है और बहुत ही छोटे-छोटे लॉस हुआ और यही कारण है कि हम अभी तक प्रॉफिटेबल बने हुए हैं। और हम कोशिश करेंगे कि आने वाले सौ दिनों तक हम बहुत ही माइनर लॉस करें, जिससे कि हम सौ दिनों में मैक्सिमम प्रॉफिट अर्न कर सकें। तो देखिए, आज bank nifty चवालीस हज़ार पाँच सौ की पुट में हमको दो सौ तैंतालीस रुपये का लॉस हुआ है। nifty उन्नीस हज़ार दो सौ पचास की पुट में तेरह सौ पिचासी रुपये का लॉस हुआ है। nifty उन्नीस हज़ार तीन सौ की कॉल में तीन सौ पैंतालीस रुपये का प्रॉफिट हुआ है। nifty उन्नीस हज़ार तीन सौ की कॉल में अगेन तीन सौ पिछहत्तर रुपये का लॉस हुआ है। nifty उन्नीस हज़ार तीन सौ की पुट में सत्रह सौ चालीस रुपये का प्रॉफिट हुआ है। कोल इंडिया में हमको साढ़े तीन सौ रुपये का लॉस हुआ है और टाटा स्टील में हमको दो सौ रुपये का प्रॉफिट हुआ है। यानी कि आज का दिन हमने लगभग ब्रेक इवन में ही क्लोज़ किया है। अच्छा दोस्तों, आज मैंने अपने लिए गए ट्रेड्स में से किसी भी ट्रेड की लाइव रिकॉर्डिंग नहीं की है। उसका रीज़न ये है कि मैं पिछले आठ वीडियो जो मैंने पोस्ट किए हैं, तो मैं देख रहा हूँ कि शुरू के दो तीन मिनट ही देख के आप लोग वीडियो स्किप कर देते हैं। तो मुझे ऐसा लगा कि शायद आप लोग लाइव ट्रेडिंग देखने के इच्छुक नहीं हैं और ट्रेड लेने के पीछे क्या लॉजिक है, क्या रीज़न है, शायद आप नहीं जानना चाहते। तो इसीलिए मैंने आज लाइव रिकॉर्डिंग नहीं की है। तो मेरे को ऐसा लगा कि शायद आप लोग केवल मेरा पीएनएल देखने के ही इच्छुक हैं, तो इसीलिए मैं केवल आपके साथ अब आज का प्रॉफिट एंड लॉस पीएनएल ही शेयर कर रहा हूं। अगर आप लोग लाइव ट्रेड देखना चाहते हैं, लाइव रिकॉर्डिंग देखना चाहते हैं, ट्रेड लेने के पीछे का लॉजिक समझना चाहते हैं, तो मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा, तो मैं नेक्स्ट डे से फिर से आपके लिए लाइव रिकॉर्डिंग कर दिया करूँगा। तो दोस्तों, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पूरा देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।